Hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ Team. La Liga senator league का मैच हो रहा है Real Madrid versus Real Sociedad के बीच दो घंटे नौ मिनट के बाद डेढ़ बजे। तो बात करें, ये है मेरा TELEGRAM CHANNEL, लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड ज्वाइन हो जाओ। और गाइस हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को पुश्तायत नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। तो मैं बढ़ता हूँ आगे। तो आपको लग रहा होगा कि भाई कि ये मैच बहुत ईजी है, लेकिन नहीं, दोनों साइड टीम्स इंजरी से भरी हुई हैं। मतलब इतनी इंजरी मैं देख के दंग रह गया कि यार इतने इतने भी प्लेयर इंजर्ड हो सकते हैं, मतलब इतने ज़्यादा। तो रियल मैड्रिड और रियल सोसाइटी की अभी मैंने टीम क्रिएट करनी है, ऑल ओवरऑल एनालाइज हो चुका है, लेकिन पहले आपको एनालिसिस की ओर ही लेके चलते हैं। बात करें यहाँ पर रियल मैड्रिड और रियल सोसाइटी, और कॉन्टेस्ट आप पे डिपेंड करता है, खेलना स्मॉल लीग ही, क्योंकि मैंने हर मैच में ये नोट लिखा ही होता है कि आप पढ़ सको, ये ध्यान से पढ़ लिया करो, ठीक है। दूसरी बात, की प्लेयर एंड जो कैप्टन सजेशन है, मतलब देखो कहने का की प्लेयर है लेकिन है असल में ये कैप्टन सजेशन। तो ये कुछ प्लेयर्स हैं, छः प्लेयर दोनों साइड के तीन तीन प्लेयर, जिनको आपने एज अ ग्रेट प्लेयर आपने अपनी टीम में लेना ही लेना है। सबसे पहले Karim Benzema and Vinicius Junior, एक तरफ एक्सपीरियंस एक तरफ यंगस्टर, ये चीज़ बहुत अच्छी है। विनीकियस जूनियर बाईस तेईस साल का, कारिम बेंजेमा ओवर थर्टी फाइव होगा, तो दोनों का मतलब मैं क्या बोलूँ, मेल बहुत तगड़ा है। मतलब विनीकियस जूनियर सीख रहा है, कारिम बेंजेमा सिखा रहा है, ये बहुत बड़ा फ़र्क है। मैं आपको बता दूँ, कारिम बेंजेमा को बहुत बहुत एक्सपीरियंस है, जिस कंट्री से खेलता है उस कंट्री का नाम है फ्रांस। इस बार वर्ल्ड कप नहीं खेल पाया था ड्यू टू अनफिट, लेकिन अब फिट है। विनीकियस जूनियर ने भी कमाल किया। विनीकियस जूनियर जिस टीम से खेला था इस बार वो थी ब्राज़ील। ब्राज़ील की तरफ से अपना वर्ल्ड कप खेला इस बंदे ने पहला, बहुत खुशी हुई मुझे भी, इसको तो मेरे से भी बहुत ज़्यादा हुई होगी। एंड आगे से अगर बात करें तो टी क्रूज़, टी क्रूज़ भी फॉर्म में है, लेकिन मॉड्रिक, अब आप सोच रहे होंगे कि इस बंदे ने मॉड्रिक का नाम नहीं दिया, तो मैं आपको बताता हूँ। देखो भाई मॉड्रिक का क्या हो रहा है, मॉड्रिक हो चुका है बिल्कुल आउट ऑफ फॉर्म। दो हज़ार इक्कीस के बाद मैंने उस बंदे को खास फॉर्म में नहीं देखा। दो हज़ार बाईस में भी ढंग से खेल रहा था, ठीक है, दो हज़ार बाईस में डिसेंट चल रहा था। दो हज़ार बाईस के वर्ल्ड कप में इस बंदे ने मेरे को दिखा दिया कि क्या है, कुछ नहीं किया टी एल मॉड्रिक ने, इसलिए मैं उसकी जगह टी क्रूज़ को बहुत प्रेफर कर रहा हूँ हर मैच में, हर वीडियो में, ये मान के चलो। हालांकि मुझे को कुछ नहीं मिल जाना इससे, मैं चाहूँ तो उसकी भी तारीफ़ कर सकता हूँ, लेकिन नहीं, जो सच है वो सच है। एंड सोरलोथ की बात करें तो सोरलोथ, ब्रेस मैंडिस एंड एम ऑजरबेल जो है, ये तीनों बिलोंग करते हैं आर एस टीम से, ठीक है। सेकंड थिंग, सोरलोथ और ब्रेस मैंडिस, इनका बहुत मेल झेल है, बहुत मतलब इनका है, मतलब क्या है कि सोरलोथ और ब्रेस मैंडिस अगर आपस में गोल करें तो इनका बहुत ज़बरदस्त कैप्टन एंड वाइस कैप्टन का वो निकल कर सामने आता है कॉम्बिनेशन। जब भी मैं रियल सोसाइटी फेवर कर रहा होता हूँ तो मेरी टीम में कैप्टन सोरलोथ होता है, वाइस कैप्टन ब्रेस मैंडिस, या कभी ब्रेस मैंडिस कैप्टन होता है तो कभी सोरलोथ। ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। और एम ओजरबल बहुत टाइम से इंजर्ड था, वो भी ठीक हुआ और वो भी स्ट्राइकर है। और एम ओजरबल की वापसी पे बहुत टीमों को इफेक्ट पड़ेगा। हो सकता है आज के मैच में रियल सोसाइटी ये मैच ले जाए, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि ये रियल मैड्रिड हार गई तो कुछ बड़ा ही हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये तो मैं, मैं अपने मन में चला के बैठा हुआ हूँ कि हाँ अगर रियल सोसाइटी ये मैच जीतती है तो घबराना नहीं, सीधी बात है, क्योंकि रियल सोसाइटी के पास एबिलिटी है, इस बार है, मैं ऐसे बोलूँ, झूठ नहीं बोलूँगा।
बिग इंजरी की बात करें, ये देखो इंजरी देखो आप, अभी मैंने पूरे नहीं लिखे प्लेयर, आप मान लीजिए तीन चार प्लेयर अभी मैंने छोड़े हैं जो मेन नहीं है। ये बिग इंजरी देखो आप, इतनी इतनी इंजरी मतलब ये क्या। अब main player D Alaba, the defender of Real Madrid injured, F Mendy injured, L Vasquez defender injured, D Carvajal injured, चारों डिफेंडर इंजर्ड, चार डिफेंडर जिस टीम के इंजर्ड हो, आपको क्या लगता है क्या मतलब एक मेन खिलाड़ी जिसको प्रैक्टिस जो रेगुलर खेल रहा हो क्लब की तरफ से इंटरनेशनल फ्रेंडली लीग में, ला लीगा लीग में, और वो अचानक से इंजर्ड हो जाए तो क्या सोच रहे हो, क्या बहुत अच्छा मैच जाएगा? नहीं। डी अलाबा बहुत बढ़िया प्लेयर है, एफ मैंडी इतनी अच्छी फॉर्म में था, और कार्वेजल, इन तीनों के इंजर्ड इंजर्ड होने से रियल मैड्रिड को बहुत इफेक्ट पड़ना है। लेकिन एक तरफ से अपॉर्चुनिटी में जाएंगे क्योंकि उनका भी दो प्ले उनके भी दो प्लेयर मेन इंजर्ड है, एक मैरिनो एक डी सिल्वा। अब आप ये इनको ये मतलब फ़ायदा मिल गया कि उनका मैरिनो इंजर्ड है, क्योंकि मैरिनो ही बहुत तेज़ है, बहुत तेज़ बंदा है, बहुत तेज़, और डी सिल्वा भी, ये दोनों खेल नहीं रहे। गौरस बेल नहीं खेल रहा, एम एच ओ नहीं खेल रहा, और ये नहीं खेल रहा अपना रियल मैड्रिड का नॉर्मल सा मिडफील्डर। तो मतलब इंजरी देखो ना, भरी हुई है इंजरी। आगे से अगर बात करें इकहत्तर परसेंट होम पे जीतने के चांसेस हैं अपने इसके क्या बोलते हैं रियल मैड्रिड, और उनतीस उनके, ये थर्टी नाइन गलती से लिखा गया है, उनतीस है, ठीक है, उनतीस परसेंट विनिंग चांसेस हैं रियल सोसाइटी के। आगे से अगर बात करें तो गोल कीपर चांस, गोल चांसेस में तो दो से तीन गोल रियल मैड्रिड के, बट एक से दो गोल रियल सोसाइटी के भी। ड्रॉ होने के भी मैच के चांस बन रहे हैं, प्लस रियल सोसाइटी के भी जीतने के चांस बन रहे हैं अगर रियल मैड्रिड के हैं। तो मतलब ये मान के चलिए कि अगर ये मैच रियल सोसाइटी जीतती है तो प्रिडिक्शन पे कोई इफेक्ट ना पड़े, तो इसलिए इस हिसाब से टीम बनाना कि आपके रियल सोसाइटी के भी प्लेयर हों, ऐसा नहीं कि पूरा रियल मैड्रिड फेवर कर दो। अब चलते टीम की ओर। अब देखो इतनी इंजरीज बता चुका हूँ, अब अब बनेगी ना बेस्ट टीम यहाँ पर। तो सबसे पहले बात करते हैं स्ट्राइकिंग से, कारिम बेंजेमा एंड विनीसियस जूनियर। देखो टीम भले इंजर्ड हो लेकिन टीम की मेन पावर इंजर्ड नहीं होनी चाहिए, ये दोनों मेन पावर है। ये मान लीजिए पावर हाउस है अपनी टीम के। विनीसियस जूनियर ने जब कारिम बेंजेमा इंजर्ड था बहुत टाइम, ये देख सकते हो बीच में काफ़ी टाइम इंजर्ड था, पहले भी इंजर्ड था, तो उस बीच में किसने गेम संभाली? इसने, विनीसियस जूनियर। तो मैं ये चीज़ भूल नहीं सकता। आगे से सॉरलोथ लूँगा, ऑजरबेल अगर खेलता है तो देखूंगा भी नहीं पक्का, सादिक को तो मैं लेता ही नहीं हूँ, मैं हमेशा सॉरलोथ को ही लेता हूँ क्योंकि सॉरलोथ अच्छा प्लेयर है। हालांकि इधर उसको रिस्पेक्ट मिल गई, मेरे को सबसे अच्छा ये लगा जिस टीम में पहले था वहाँ पर इसको बहुत कम मैच खिलाते थे, तो इसलिए वो चीज़ वो चीज़ तो दूर हो गई इस बंदे की। अब ये क्या है कि रेगुलर खेलेगा तो चलने की बहुत अब बहुत कारण होगा, अगर ये चलने की बहुत ज़्यादा उम्मीदें होंगी। मिडफील्डिंग में बात करें ब्रेस मैंडिस, टी क्रूज को लेंगे, यहाँ से मैरिनो को मत लेना क्योंकि इंजर्ड है, नहीं खेलने वाला वो। वेलवर्ड को भी मत लेना, वेलवर्ड की जगह पर मैं आपको प्रेफर करूंगा कि आप मॉड्रिक लीजिए, भले ही मॉड्रिक की मैंने बहुत अभी बेइज्जती की थी, लेकिन अगर आप कंपैरिजन लेते हो यहाँ पे वेलवर्ड और इसका, तो वेलवर्ड भी जिस कंट्री से बिलोंग करता है वो है उरुगे, और उरुगे ने क्या उखाड़ लिया फीफा में? नथिंग। और क्रोएशिया ने, क्रोएशिया तो फिर भी थोड़ी आगे गई थी, और कैप्टन कौन था आपके सामने है, तो इसलिए मॉड्रिक को थोड़ा एज अ लीडर ले लो, समझो एज अ प्लेयर नहीं, एज अ लीडर ले लो, ठीक है। आगे तो और आगे से बात करें, डी सिल्वा नहीं खेल रहा, ठीक है, तो मेरिनो नहीं खेल रहा है, दो प्लेयर नहीं खेल रहे, तो इनसे काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ने वाला है इन्हीं की खुद की टीम को, क्योंकि और कोई प्लेयर इनका खास है नहीं, कोई खास नहीं है, मैं नीचे से देख चुका हूँ पूरा पहले भी, इसलिए मैंने कहा था कि इनका डिफेंडर ही लूँगा, मैंने सोच लिया था। तो मैं देखो आपको सीधी सीधी बात बोलूँ, नॉर्मेंट ले लो, क्योंकि नॉर्मेंट सेफ है, सच बता रहा हूँ, आज मैं सेफ जा रहा हूँ नॉर्मेंट के साथ, ऐसा रिस्क नहीं लेना यहाँ पर। आगे से बात करें Eder Militao the great player and Rudiger is the great player, और नीचे से आ जाते हैं हमारे अलाबा इंजर्ड है, मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि आप गलती ना करो, अलाबा इंजर्ड है, मैंडी इंजर्ड है, वैस्क्यूज इंजर्ड है, ठीक है, बहुत देखो पूरा मतलब ओवरऑल काफ़ी प्लेयर्स तो इंजर्ड ही पड़े हैं इनके, इसलिए भाई मैं लूँगा यहाँ पर जे नैचो फर्नांडिस को। दिया मेरे तीनों डिफेंडर एक साइड के डन हो जाते हैं और एक डिफेंडर रियल सोसाइटी का रियल सोसाइटी का डन हो जाता है एरले नॉर्मेंट। आगे से अगर बात करें गोल कीपिंग की, देन ए रमीरो, ए रमीरो को यहाँ पर लेना पड़ेगा, भले उसका ड्रीम टीम में नाम आए ना आए ये मत देखना गाइस, क्योंकि आपने जीतना है स्मॉल लीग में, तो मैं कहूँगा कि आप इसी के साथ जाओ, बनता भी यही है, कोई और प्लेयर नहीं बनता। आगे से बात करें कैप्टन की, कैप्टन लूँगा विनीकेस जूनियर को, वाइस कैप्टन कैप्टन रखूँगा कारिम बेंजेमा को, वाइस कैप्टन विनीकेस जूनियर को, और कॉम्बिनेशन को रिवर्स भी कर सकते हो, रिवर्स करते हो तो जीएल में लगा सकते हो, क्रूज के साथ जा सकते हो, मॉड्री के साथ जा सकते हो, but as a vice captain, captain नहीं, कैप्टन मत रखना यार। मैं रिस्पेक्ट करता हूँ प्लेयर की, ठीक है चलो, लेकिन पुराना रिकॉर्ड देख के रिस्पेक्ट करे तो, लेकिन ये जो एक डेढ़ साल इस प्लेयर के लिए गया है वो इतना अच्छा नहीं था, तो देखते हैं कम बैक कर पाता है कि नहीं, ठीक है। और टी क्रूज तो चलो लिटिल फॉर्म में है, तो ऐसी कोई चक्कर नहीं है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली रियल मैड्रिड को, क्योंकि चक्कर क्या है कि उनका एजर मिलिटाओ और रूडिगर खेल रहे हैं, ये दोनों इंजर्ड होते ना तो शायद इस मैच में बैंड बचती इनकी, लेकिन ये वहाँ से थोड़ा सेफ हो जाएंगे कि उनके भी दो प्लेयर इंजर्ड हैं, तो इसलिए भाई टीम काफ़ी बैलेंस्ड है दोनों तरफ से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।